आज हम सीखेंगे कि traffic light set-up के माध्यम से हम किस प्रकार Investing कर सकते हैं मंथली टाइम फ्रेम पे, ठीक है। तो हम एक चार्ट लेते हैं, सोनाटा सॉफ्टवेयर का मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट है और इसी स्टॉक का हम जो है एनालिसिस करेंगे और बाकी आप लोग जो है अन्य स्टॉक में आप इसकी टेस्टिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो रूल रहेगा वो आप लोग कॉपी और पेन लेके लिख लीजिए। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें जो है मंथली टाइम फ्रेम का यूज़ करना है अपने स्टॉक को खोजने के लिए। Traffic light set-up के माध्यम से हम किस प्रकार से Investing करेंगे वो हम सीखते हैं मंथली टाइम फ्रेम पे, ठीक है। तो हमें तीन इंडिकेटर का उपयोग करना है। सबसे पहला इंडिकेटर है हमारा C M gain swing V two indicator, ठीक है। तो इनपुट हमें इसका फोर करना है, बाकी सारी चीज़ें टिक कर देनी है, ठीक है। और उसके बाद हमें क्या करना है, थर्ड और फोर्थ बैकग्राउंड कलर को क्या है अनटिक करना है, ठीक है। फिर सेवन और एट को क्या है हमें क्या करना है, अनटिक कर देना है। फिर उसके बाद नीचे के लैब और वैल्यूज़ को हमें अनटिक कर देना है। दोस्तों आप लोग देख लीजिए फिर से बैकग्राउंड कलर को दोनों को हमें अनटिक कर देना है। उसके बाद gain swing high plot triangle down, triangle down और ट्रेंगल अप को हमें क्या करना है, अनटिक कर देना है, ठीक है। फिर लैब और वैल्यू को अनटिक करके इसको हमें सेव कर देना है, ठीक। ये हमारा हो गया पहला इंडिकेटर फोर ई एम ए का। उसके बाद हमें क्या करना है, बोलिंजर बैंड we to लेना है, ठीक है। बोलिंजर बैंड we to के माध्यम से हमें किस प्रकार Investing करनी है वो हम देखते हैं। तो बोलिंजर बैंड का जो सोर्स है उसे क्या करना है, आपको ओपन करना है, ठीक है। अगर क्लोज है तो ओपन करना है। बोलिंजर बैंड का जो मिडिल पार्ट है उसको आपको क्या करना है, ट्वेंटी वन कर देना है और मल्ट को आपको क्या करना है, वन पॉइंट फाइव कर देना है, ठीक है। उसके बाद सुपर ट्रेंड की सेटिंग जो है वो टू करनी है, ठीक। और ए टी आर पीरियड हमें वन कर देना है, ठीक है। उसके बाद हमें इसको सेव करना है। स्टाइल में क्या करना है, स्टाइल में सारी चीज़ें ठीक रहेंगी। उसके बाद हमें बैकग्राउंड कलर में क्या करना है, हल्का ग्रीन कर देना है, ठीक है। बैकग्राउंड कलर में हल्का ग्रीन करना है और कलर वन को क्या करना है, हल्का रेड कर देना है, ठीक है। तो ये हमारा सेटअप लग गया और इसको हमें सेव कर देना है, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, सी एम एक इंडिकेटर लेना है, C M U L T M A C D, ठीक है। We to का ये भी है, तो तीनों सेटअप हमारे क्या है, we to के, ठीक है। तो हिस्टोग्राम में हमें क्या करना है, हिस्टोग्रा हिस्टोग्राम में कॉलम्स कर देना है, ठीक है। बाकी इधर कोई चेंजिंग नहीं है। बाकी फिर आपको यहाँ पे आना है, फास्ट लेंथ को हमें फाइव करना है, स्लो लेंथ को हमें फिफ्टीन करना है और सोर्स को क्या करना है, सोर्स अगर आपका क्लोज है तो इसको हमें ओपन कर देना है, ठीक है। और उसके बाद हमें सिग्नल स्मूथिंग को हमें सिक्स कर देना है। बाकी दोनों ई एम में रहेंगे और सारी चीज़ें इसमें क्या रहेंगी, टिक रहेंगी, ठीक है। सारी चीज़ों को हमें टिक करना है। बाकी जो चीज़ें अनटिक है तो वो ऑटोमेटिक अनटिक रहेंगी, इसको आपको सेव कर लेना, ठीक है। Fast length five, slow length fifteen, source हमारा क्या है ओपन रहेगा, सिग्नल स्मूथिंग लेंथ को हमें सिक्स कर देना है, इसके बाद हमें सेव कर देना है, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा सेटअप बन के तैयार हो गया। दोस्तों बहुत ही सिंपल सेटअप है। अब आपको क्या करना है, आपको ये देखना है कि हमारा एमसीडी का क्रॉस ओवर सिग्नल लाइन, नीली कलर की जो एमसीडी की लाइन है वो सिग्नल लाइन है और जो हमारी एमसीडी की लाइन है वो ग्रीन लाइन है। तो यानी कि जब भी एमसीडी की लाइन सिग्नल लाइन को क्रॉस करती है, ठीक है, यहाँ पे ये सोनाटा कंपनी का हम देख रहे हैं, ठीक है, तो इसको हम शुरू से चेक करते हैं, बाकी आप लोग जो है बैक टेस्टिंग कर लीजिएगा अन्य स्टॉक में, ठीक है। तो हमें क्या करना था, सबसे पहले ट्रैफिक लाइट कैंडल का मतलब क्या हो गया कि हमें येलो कलर का कैंडल चाहिए। जिस प्रकार से ट्रैफिक लाइट में तीन कैंडलें होती हैं, लाल, ग्रीन और येलो, यानी कि येलो लाइट जब जलती है तो उसके बाद ग्रीन जलेगी तो हमें निकलना होता है, और रेड जलेगी तो हमें स्टॉप करना होता है। तो हमारा जो है तीनों लाइनों में, लाइटों में हमें क्या करना है, हमें क्या देखना है, एक येलो कलर की लाइट देखना है। अगर तीनों कैंडलों की रेंज सेम हो जाती है, यानी कि अगर हमें रेड, ग्रीन और येलो कलर की कैंडल मिल जाती है तो वहाँ हमारा फुल कंफर्मेशन हो जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्या हुआ कि सोनाटा कंपनी का चार्ट अभी यहाँ पे क्या है, दस रुपये की प्राइस थी, ठीक। और उसके बाद हमें येलो कलर का भी हाई मार्क कर लेना है। और हमें ट्रेड कब लेना है दोस्तों, जब हमारा एमसीडी लाइन ग्रीन बन जाएगा और हमारा क्या होगा, हमें नीचे से भी जो फोर ई एम ए है वो भी हमारी ग्रीन बन जाएगी, यानी कि येलो कलर के हाई को जब मार्केट की प्राइस अप क्रॉस करेगी तो हमें अपने पोजीशन को बना लेनी है, ठीक है। ये मंथली टाइम फ्रेम में हमारा येलो कलर का कैंडल है, अगर उसके पीछे रेड और ग्रीन कैंडल मिल जाते तो वो हमारे लिए बेस्ट रहता है। और उसके बाद जैसे ही येलो कलर का जो सिग्नल कैंडल है यही हमारा ट्रैफिक लाइट कैंडल है, ठीक है। यानी कि इसकी हमारा जो येलो कलर का कैंडल है उसके ऊपर मार्केट की प्राइस जाती है तो वहाँ से मार्केट फिर अप जाती है, ठीक है। तो और हमारा स्टॉप लॉस कहाँ कहाँ पे रहेगा, हमारा स्टॉप लॉस रहेगा ये येलो कलर की कैंडल के लो का हमें स्टॉप लॉस लगा देना है, यानी कि बारह रुपये का स्टॉप लॉस, पंद्रह रुपये के ऊपर हमारी बाई करनी है, सोलह रुपये के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से जब हमने बाई किया तो हमें कहाँ तक मिला, अब प्रॉफिट हमें कब बुक करना है, जब हमारी एमसीडी की लाइन सिग्नल लाइन को नीचे क्रॉस कर देगी तो वहाँ पे हमें अपने प्रॉफिट को बुक कर लेना है। यहाँ पे हमें प्रॉफिट कब बुक करने के लिए मिला, कितने रुपए पे, पैंतीस रुपये के आसपास, यानी कि दस रुपये की बाइंग थी, पैंतीस और चौंतीस रुपये के आसपास हमें एक बार प्रॉफिट करने के लिए मिला, ठीक है। फिर हम देखते हैं कि हमें ट्रैफिक लाइट सिग्नल कैंडल कब मिलता है, ठीक है। अगर हमारा traffic light signal candle yellow colour का कैंडल नहीं भी मिलता है तो भी हमें क्या करना है, अगर हमारी फोर ई एम में ग्रीन बन जाती है, ठीक है, और हमारा जो है एम सी डी भी ग्रीन है, नीचे से अगर ग्रीन हो जाता है तो यहाँ पे हमें क्या करना है, उस रेंज को मार्क कर लेना है, ठीक है।
तो हमारा एमसीडी पहले से ही ग्रीन था और हमारा फोर एम में यहाँ पे रेंज बन गई, ठीक है। तो यानी कि जब हमारी फोर एम में जिस कैंडल पे ग्रीन बनी है, अगर हमें येलो कलर का कैंडल नहीं मिला है तो हमें क्या करना है, अगर हमारा जिस कैंडल पे जो है हमारा फोर एम में ग्रीन बना है तो उस कैंडल के हाई लो को हमें मार्क करना है। हाई जब ब्रेक होगा तो हमें पोजीशन बनानी है, ठीक। तो यहाँ पे इक्कीस रुपये के ऊपर हमारी बाइंग थी सोनाटा सॉफ्टवेयर में, और हमें निकलने के लिए कब बोलता है हमारा एमएसीडी, हमें कब बोलता है निकलने के लिए, लगभग इस चार्ट पे, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं पैंतीस लगभग हमारी कितने रुपए की बाइंग थी, इक्कीस रुपये के आसपास बाइंग थी, बाईस रुपये की, और बानवे के पास हमें बोला निकलने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे फिर हम एग्जिट कर गए। फिर से हमें एक ट्रैफिक लाइट कैंडल मिल गया, तो इस कैंडल का हमें क्या करना है, हाई और लो मार्क कर लेना, ठीक है। Traffic light candle means yellow colour का कैंडल, और येलो कलर की कैंडल की बॉडी का हाई जैसे ब्रेक होगा हमें पोजीशन बनानी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पोजीशन बनाई और मार्केट हमें हाई कहाँ तक गया है हम देखते हैं। हाई मारा है एक सौ छाछठ का, एक सौ चौबीस की हमारी बाइंग थी, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, जैसे ये रेड कैंडल बना तो इसके नीचे नहीं आने देना, यानी कि एक सौ चौवालीस के नीचे अगर मार्केट प्राइस आती है तो हमें अपने प्रॉफिट को बुक कर लेना है। यहाँ पे हम दोस्तों देखते हैं फिर से मार्केट क्या करती है, अब ये Support and Ragistance का भी काम करेगा। आप लोग देखिए जैसे ये जो हमारा पिछला येलो कलर का कैंडल है, ठीक है, इसका हाई लो है, मार्केट की प्राइस ऊपर जाती है, ठीक है, एक सौ छाछठ के पास, और फिर से यहाँ पे क्या आती है, आके रिटेस्ट करती है, यानी कि एक बार सपोर्ट लेती है। यहाँ पे हम देखते हैं कितनी बार सपोर्ट लेती है, येलो कलर की कैंडल के पास एक बार सपोर्ट लिया, यहाँ पे एक दो तीन चार, चार बार सपोर्ट लेती है, और फिर से हमें क्या कैंडल मिल जाता है, ट्रैफिक लाइट कैंडल मिलता है, ठीक है। तो ट्रैफिक लाइट कैंडल के हाई के ऊपर हमें बाई करना है और लो का हमें क्या करना है, स्टॉप लॉस लगा देना है, ठीक है। तो हमारा स्टॉप लॉस कितना हो जाएगा, एक सौ दस रुपये का स्टॉप लॉस है, एक सौ चौंतीस के ऊपर हमें बाई करनी है। और यहाँ से आप देख सकते हैं आपको कितना मोमेंटम वन वे मिला है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी एमसीडी ने हमें कब निकलने के लिए बोला है, लगभग इस कैंडल पे, ठीक है। तो यानी ये कैंडल जब भी क्लोज होता है या ये रेड कैंडल का लो जब भी ब्रेक होगा तो हमें वहाँ पे अपने प्रॉफिट को बुक कर लेना है, ठीक है। फिर यहाँ पे हमें क्या मिला, एक ट्रैफिक लाइट कैंडल मिला, उसका हाई ब्रेक नहीं होता है तो हमें बाइंग साइड में पोजीशन बनानी नहीं है, ठीक है। यानी कि अब इसका हाई नहीं ब्रेक हुआ तो मार्केट नीचे जाएगी, तो हम क्या कर सकते हैं, इंट्राडे में इसको सेल भी कर सकते हैं, ठीक है। इंट्राडे में इसको हम सेलिंग कर सकते हैं। फिर से हमें क्या मिला, एक यहाँ पे यहाँ पे हमें दो ट्रैफिक लाइट सिग्नल कैंडल मिले, एक दो, ठीक है। तो लेकिन इसका हाई ब्रेक नहीं हुआ तो हम बाई नहीं करेंगे, मतलब Investing के लिए बाई नहीं करेंगे, इंट्राडे में हम इसको सेल कर सकते हैं, ठीक है। फिर से हमें एक सिग्नल कैंडल मिला कब, एक जुलाई 2020 को, ठीक है। इसका हाई ब्रेक हो गया तो हमें बाई कर लेना है। और हमारा एमसीडी भी क्या है, सिग्नल सिग्नल जो ब्लू लाइन है उसके अपसाइड आ जाता है तो हमें बाई कर लेना है। और हमें क्या करना है, फोर ई एम ए जब तक हमें निकलने के लिए नहीं बोलता है तब तक हमें जो है अपने ट्रेड में बने रहना, या फिर हमारा एम सी डी जो है जहाँ पे रेड बनता है और हमारे यहाँ पे फोर ई एम ए और एम सी डी दोनों जो है एक साथ हमें निकलने के लिए देते हैं। तो हमारी बाइंग कहाँ पे थी, मंथली टाइम फ्रेम पे बाइंग थी हमारी दो सौ तीन रुपये के आसपास, ठीक है। और हमें मार्केट कब निकलने के लिए बोलता है हमारा एम सी डी, एम सी डी हमारा बोलता है दो पाँच सौ पचास के आसपास का। तो यहाँ पे हमें लगभग कितना प्रॉफिट मिल गया, अगर 200 के आसपास भी हमारी बाइंग थी 205 या 10 के आसपास, तो यहाँ पे हमें लगभग तीन सौ, तीन सौ पचास रुपये का एक स्टॉक में प्रॉफिट हो गया, ठीक है। फिर से दोस्तों हमें वेट करना है, यहाँ पे फिर से मार्केट जो है कंसोलिडेट करती है, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि मार्केट जो है एमसीडी की लाइन जो है जीरो लाइन के नीचे नहीं जाती, यानी कि इस स्टॉक में जब भी फिर से हमारा एमसीडी अगर ग्रीन बनेगा तो फिर से हमें बाइंग साइन का सिग्नल मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अभी जल्दी सोनाटा ने क्या किया था, हम लोगों को बाई का सिग्नल दिया था। यहाँ पे येलो कलर की कैंडल के हाई के ऊपर हमें मार्क कर लेना है, ठीक है दोस्तों। ये मंथली टाइम फ्रेम पे Investing है, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि वीकली टाइम फ्रेम पे किस प्रकार से हम Investing कर सकते हैं या फिर स्विंग ट्रेडिंग के लिए स्टॉक को खोज सकते हैं, ठीक है। तो वीकली टाइम फ्रेम पे भी हम Investing सीखेंगे और फिर डे चार्ट पे हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार से जो है हम स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पे हमें देखिए एक नवंबर 2022 को हमें एक येलो कलर का कैंडल मिला। येलो कलर के कैंडल के हाई लो को हमें मार्क करना है। येलो कलर का कैंडल का हाई जब भी ब्रेक होगा तो हमें ट्रेड लेना है और येलो कलर की कैंडल का लो का हमारा क्या रहेगा, स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है। यानी कि पाँच सौ नौ रुपये का स्टॉप लॉस, पाँच सौ छियासी के ऊपर हमें बाई करना है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि प्रॉफिट हमें कितने पॉइंट का मिल गया है, अभी तक प्रॉफिट हमें कितना मिला है, आठ सौ सत्तावन रुपये का, ठीक है। तो पाँच सौ छियासी यानी कि अगर हम छः सौ के पास भी ख़रीदे हैं तो यहाँ पे हमें अभी तक कितना प्रॉफिट हो चुका है, यानी कि अभी हमारा स्टॉप लॉस आठ सौ के नीचे होना चाहिए, ठीक है। जो हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रहेगा वो हमारा रहेगा यहाँ पे सात सौ पंचानवे के आसपास का, ठीक है। सात सौ चौरानवे पंचानवे का हम लगा सकते हैं। अगर सात सौ पंचानवे या चौरानवे के नीचे मार्केट प्राइस आती है तो वहाँ पे हमें एक बार अपने पूंजी को निकाल लेना, प्रॉफिट को छोड़ देना। तो प्रॉफिट हमारा धीरे धीरे ग्रो करता रहेगा, उससे हमें डिविडेंड मिलता रहेगा और जब भी हमें जो है बोनस मिलेगा तो वो हमारा स्प्लिट होकर धीरे धीरे शेयर बढ़ता रहेगा। तो इस तरह से दोस्तों Investing की जाती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों और मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। आज हमने सीखा कि वन मंथ के टाइम फ्रेम पे किस प्रकार से Investing की जाती है, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं कि एक स्टॉक को और देख लेते हैं जो कि सबसे वीक या कमज़ोर स्टॉक होगा, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं येस बैंक में हम किस प्रकार, अब दोस्तों ये हमारा येस बैंक का चार्ट है, ठीक है। तो इसको भी हम पीछे से देख लेते हैं कि इसमें हम किस प्रकार से Investing कर सकते थे, ठीक है। तो ये हमें Investing के लिए देता है कि नहीं देता है, ठीक है। तो ये हमारा टाइम फ्रेम है लगभग तीन मार्च 2014 का है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमें एक येलो कलर का कैंडल मिला, ट्रैफिक लाइट सिग्नल कैंडल मिल गया। कैंडल के हाई के ऊपर यानी कि बयासी के ऊपर, 82 के ऊपर हमें बाई करना था और यहाँ पे हमें प्रॉफिट कब तक मिल गया दोस्तों, यहाँ पे हम देखते हैं। यहाँ पे आप प्रॉफिट दो तरह से बुक कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि जब हमारा एमसीडी अगर आपको निकलने के लिए देता है, यहाँ पे बयासी के ऊपर बाइंग है, ठीक है, हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा, पहला हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा, पहला हमारा स्टॉप लॉस रहेगा साठ रुपये का। बयासी के ऊपर बाइंग करना है, साठ के ऊपर हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। और उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, अपने प्रॉफिट को कैंडल बाई कैंडल हम ट्रेल कर सकते हैं। जैसे ये नेक्स्ट कैंडल बनने लगा तो ये जो ग्रीन कैंडल है इसके नीचे अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर लेंगे। फिर ये कैंडल ने क्लोजिंग दिया नेक्स्ट मंथ के लिए, अब हमारे लिए ये ग्रीन कैंडल हमारे लिए स्टॉप लॉस हो गया, यानी कि अट्ठासी का हमें स्टॉप लॉस लगा देना है। फिर उसके बाद रेड कैंडल बनता है, फिर उसके बाद तीन चार महीने यहाँ पे मार्केट की प्राइस सस्टेन करती है, एक दो तीन चार महीने सस्टेन करती है। फिर से अब इस रेड कैंडल के ऊपर मार्केट की अगर प्राइस निकल जाती है तो हमारा स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा, यानी कि जो हमारा सबसे लोअर साइडवेज जब मार्केट थी तो वहाँ पे सबसे लोअर पॉइंट क्या था, हंड्रेड रुपीज़। तो यहाँ पे हमें हंड्रेड रुपीज़ नहीं बल्कि हमें नाइन्टी फोर रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगा लेना है, ठीक है। पाँच पाँच रुपये छः रुपये का हमें बफर देना पड़ेगा, ठीक है। फिर यहाँ पे अब ये ग्रीन कैंडल बड़ा ग्रीन कैंडल बन गया है, तो अब यहाँ पे क्या करना है, इसका लो क्या है एक सौ नौ रुपये का, तो यानी कि छः रुपये का हम बफर दे देंगे तो हमारा एक सौ तीन के नीचे हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, ठीक है। फिर इस कैंडल ने क्लोजिंग दे दिया, फिर उसके बाद इस ग्रीन कैंडल ने क्लोजिंग दिया। अब इस ग्रीन कैंडल के नीचे ये कितने पे है, एक सौ तैंतीस का, तो यहाँ पे हम छः रुपये का बफर देंगे तो एक सौ सत्ताईस के आसपास का हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो आपका स्टॉप लॉस अगर आप बफर दे देंगे तो आपका स्टॉप लॉस जल्दी हिट नहीं होगा। इस कैंडल ने क्लोजिंग दिया, उसके बाद ये जब नेक्स्ट कैंडल बनने लगती है तो ये कैंडल कहाँ पे एक सौ तैंतीस पे, तो हमारा स्टॉप लॉस सेम जगह एक सौ सत्ताईस पे। फिर इस कैंडल ने क्लोजिंग दे दिया और यहाँ पे क्या है, क्लोजिंग देने के बाद एक सौ उनचास का है तो छः रुपये का हम बफर दे देंगे, यानी कि एक सौ तैंतालीस के नीचे अगर मार्केट प्राइस क्लोज करती है यहाँ पे तो हम अपने यहाँ पे निकल जाएंगे। मार्केट प्राइस नीचे आती है लेकिन क्लोजिंग एक सौ तैंतालीस के नीचे नहीं देती तो फिर हम यहाँ पे बने रहेंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या कर सकते हैं, हम कैंडल बाई कैंडल अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्या हुआ कि ये रेड कैंडल बना, उसके बाद ये ग्रीन कैंडल बनने लगा, तो इस रेड कैंडल के नीचे यानी कि एक सौ पचपन छः रुपये का बफर देंगे तो एक सौ उनचास का, एक सौ उनचास का हमारा स्टॉप लॉस है। तो ये हिट नहीं हुआ। फिर धीरे धीरे इसी तरह से candle by candle stop loss को ट्रेल कर सकते हैं। या फिर आपको क्या करना है कि आपको हमेशा जब भी एमएसीडी की लाइन रेड बन जाएगी तो आपको अपने प्रॉफिट को बुक कर लेना, ठीक है। तो ये हो गया हमारा येस बैंक का। फिर उसके बाद हमें एक येलो कलर का कैंडल मिला ये, ठीक है, एक सौ उनतालीस का हमारा स्टॉप लॉस और एक सौ चौहत्तर के ऊपर बाइंग थी, ठीक है। तो फिर ये वन वे मार्केट फिर धीरे धीरे ऊपर गई, फिर यहाँ पे गया और उसके बाद हमें क्या मिल जाता है, एक यहाँ पे सिग्नल कैंडल मिलता है, यानी कि येस बैंक में जब घोटाला हो गया था तो वो उस समय का है। फिर धीरे से मार्केट क्या हुई, सिग्नल कैंडल देखिए हमारा हमें सिग्नल कहाँ मिल गया, 306 के ऊपर हमारे सेटअप ने हमें क्या दिया था कि एक ट्रैफिक लाइट सिग्नल कैंडल बना, यानी कि छः तीन सौ छः के नीचे हमें इसको सेल कर देना था, ठीक है। 603 के नीचे अगर कोई भी मार्केट की प्राइस क्लोजिंग करती है तो वहाँ पे हमें इस बैंक में क्या करना था, सेल कर देना था। दोस्तों traffic light set-up इतना अच्छा है कि आपको पहले ही बता देगा कि इस स्टॉक में क्या होने वाला है, कुछ दिक्कत आने वाली है, तो आप वहाँ से निकल जाइए। अगर आपका ट्रैफिक लाइट सिग्नल कैंडल बनता है और मार्केट प्राइस ऊपर नहीं जाती है और नीचे क्लोजिंग दे देती है तो इसका मतलब ये है कि ये स्टॉक अब जो है नीचे जाने वाला है और यहाँ पे जो है आपको अपनी पोजीशन से एग्जिट कर देना है, ठीक। अब यहाँ पे देखिए तीन सौ सत्तर रुपये से कहाँ पे आती है इसकी प्राइस, जब यस बैंक में घोटाला हुआ था तो सेटअप ने पहले ही आपको बोल दिया था निकलने के लिए, ठीक है। यहाँ पे आप बीच बीच में देख रहे हैं कि यहाँ पे येलो कलर का कैंडल बन रहा है, लेकिन जो हमारा traffic light set-up है उसका हाई ब्रेक नहीं हो रहा, ठीक। तो हाई ब्रेक नहीं हो रहा तो हमें पोजीशन नहीं बनानी है। इसका लो ब्रेक हो रहा है, इसका मतलब स्टॉक क्या है, अगर हमारे traffic light setup candle yellow colour की कैंडल का लो ब्रेक हो रहा है यानी कि उस स्टॉक में हमें रुकना नहीं है, ठीक है। वहाँ से जो कुछ भी हमारा प्रॉफिट हो रहा है या जितना भी लॉस हो रहा है अपनी पूंजी तो निकाल लेनी है, ठीक है। फिर उसके बाद एक traffic light set-up कहाँ पे बना, ये, ठीक है। अब ये traffic light set-up का अगर हाई ब्रेक होता है तो हमें क्या करना, पोजीशन बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या हुआ, एक डूबी हुई बैंक में भी हमें क्या है, अगर हमारा traffic light set-up कैंडल बन जाता है तो हमें क्या देता है, प्रॉफिट देता ही देता है, ठीक है। यहाँ पे traffic light set-up बना, ठीक है। अभी येस बैंक क्या है, एसबीआई में मर्ज हो चुका है, ठीक है। तो एसबीआई से उसको काफ़ी जो है सपोर्ट मिला है। तो यहाँ पे अभी एक जुलाई 2022 को क्या है हमारा एक ट्रैफिक कैंडल मिला चौदह रुपये के आसपास और मार्केट की प्राइस कहाँ पे गई, चौबीस रुपये के आसपास। तो दोस्तों अगर कोई भी ऐसी कंपनी है या कोई भी बैंक है जहाँ पे जो है उसके लिए अच्छी न्यूज़ नहीं है, तो वहाँ पे अगर हमारा traffic light setup कैंडल अगर हमें बाई का सिग्नल दे रहा है तो वहाँ पे हमें ज़्यादा दिन होल्डिंग करके नहीं रखनी है, ठीक है। वहाँ पे हमें ये फोर ई एम ए का वेट नहीं करना कि ये जब हमारा रेड बनेगा तब हमें निकलना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है हमें, अब येस बैंक को हमें कब खरीदना है, जब ये चौदह रुपये के आसपास आ जाएगा, चौदह या पंद्रह रुपये के आसपास है ये, तो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्या है, यही है चौदह रुपये पंचानवे पैसे की इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ठीक है। तो इसका लो क्या है, बारह रुपये के आसपास, तो ये अपने एक सपोर्ट के आसपास आ रहा है। तो अगर हम फिर से अगर यहाँ पे पोजीशन बनाएंगे तो फिर से अपसाइड जो है बीस से चौबीस रुपये जाने के चांस है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा दोस्तों कि एक सोनाटा सॉफ्टवेयर कंपनी जो कि बहुत ही अच्छी कंपनी है, वहाँ पे किस प्रकार से मार्केट जो है एक अपवर्ड मोमेंटम में थी।
और अभी भी है, और वहाँ पे किस प्रकार से हमें जो है प्रॉफिट मिला। और यहाँ पे हमने देखा कि एक जो डूब गई थी बैंक, यस बैंक, वहाँ पे किस प्रकार से एक बार मार्केट जो है हाई में जाती है और उसके बाद हमारे signal traffic light signal candle ने ही हमें बताया कि हमें जो है लगभग साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास हमें वहाँ पे क्या करना था, एग्जिट करना था, ठीक है। हमारे यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारे सेटअप ने हमें कब बताया था यहाँ पे निकलने के लिए, एग्जिट करने के लिए। हमारे सेटअप ने बता दिया था कि 304 के नीचे हमें क्या करना है, यस बैंक में कोई भी पोजीशन अपनी नहीं रखनी है, ठीक है। ये traffic light set-up बना था एक जनवरी 2018 को, जो यस बैंक में जब घोटाला हुआ था, तो यहाँ पे हमारा एक ट्रैफिक लाइट कैंडल बना और उसके नीचे अगर मार्केट प्राइस चली जाती है तो वहाँ पे हमें अपना सारा प्रॉफिट जो भी है वो बुक करके निकल जाना है, ठीक है। तो आप लोग हमेशा याद रखिएगा, अगर हमारा कोई भी traffic light setup कैंडल बन रहा है और उसके नीचे का लो ब्रेक होता है तो उस स्टॉक में हमें पोजीशन नहीं बनानी है। अगर हमारी पोजीशन है तो हमें क्या करना है, अपनी पोजीशन को हल्का कर लेना है, ठीक है। यानी कि उस, उस बैंक में या उस स्टॉक में कुछ भी दिक्कत आने वाली है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों हमने सीखा traffic light set-up के माध्यम से कि मंथली टाइम फ्रेम पे हम किस प्रकार से Investing कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे कि किस प्रकार से जो है वीकली टाइम फ्रेम पे हम स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं या फिर Investing कर सकते हैं। दोस्तों मेरा कोई पेड कोर्स नहीं है, मेरा कोई पेड चैनल नहीं है। मैं मार्केट को हमेशा same by candle stop loss के साथ लगा के जो है investing, swing trading, intraday, option trading और स्कैल्पिंग करता हूं। अगर ये सारी चीज़ें सीखनी है तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा मोटिव यही है कि अगर हम और आप अगर स्टॉक मार्केट में यानी कि हमारी निफ्टी फिफ्टी की जो पचास बड़ी कंपनी है अगर उसमें हम Investing करते हैं प्रति माह पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये, तो आने वाले बीस से पच्चीस साल में हमारे पास इतनी पूंजी हो जाएगी कि हम अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई आसानी से कर सकते हैं। किसी भी बैंक से या कंपनी से हमें लोन लेने की आवश्यकता नहीं होगी और हम अपने परिवार का पालन पोषण आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा मेन मोटिव यही है कि हमारे देश का प्रत्येक नागरिक जो है Investing के विषय में सीखे और अपनी एक छोटी सी पूंजी पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये प्रति माह लगा के आगे आने वाले बीस साल पच्चीस सालों में अपने भविष्य को सुंदर बना सकता है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a great day. Thanks for the watching video. May God bless all of you.